राम राम जी सबको। आपका दिन मंगलमय हो। मैं ईश्वर से कामना करती हूँ आप हमेशा खुश और स्वस्थ रहें। आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी दूँगी जो मेरी प्रयोग तो की हुई ही है, पर उसका रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट है। वो है, हमारा कई बार क्या होता है, बच्चों का, बड़ों का गिरने से मांस फट जाता है, हल्की सी सूजन रहती है, दर्द रहता है। हम जब एक्सरे लेते हैं तो डॉक्टर बोलता है मांस फट गया, आपको बेड रेस्ट करना होगा। तो इस मांस फटे हुए को हम जल्दी कैसे ठीक कर सकते हैं, दर्द कैसे कम होगा, तो इसके लिए मैं आपको एक नुस्खा बताती हूँ छोटा सा। शर्त यह है, एक्सरे कराना ज़रूरी है, आपको कंफर्मेशन होना चाहिए कोई लिगामेंट्स की दिक्कत है या हड्डी में क्रैक है या मांस फटा हुआ है। मांस फटा हुआ है तो ही ये नुस्खा अपनाएं, और प्रॉब्लम्स के लिए और उपचार हैं। आपको करना क्या है, हल्दी लेनी है अच्छी बढ़िया पिसा हुआ पाउडर सूखा लेना कितना है, चोट के अकॉर्डिंग लेना है, मांस कितनी दूर में फटा हुआ है, आइडिया से आप लीजिए डेढ़ दो चम्मच। उसमें सरसों का तेल मिलाना है कच्चा, और मिलानी है सफ़ेद फिटकड़ी जो आती है उसका पाउडर अच्छी तरह से पीसा हुआ। तीन चीज़ें हैं, सरसों का तेल, सफ़ेद फिटकड़ी पीसी हुई, हल्दी पाउडर। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कीजिए। और कैसा मिक्स करना है, वो पेस्ट थोड़ा खुश्क सा रहता है क्योंकि इसके अंदर हम कुछ भी गर्म नहीं करते तो ये वो पक नहीं पाता, इसकी वजह से खुश्क सा पेस्ट होता है। तो रहने दीजिए इसे, तेल हद से ज़्यादा ना डालें, आप सोचेंगे उससे वो वैसे पेस्ट बन जाएगा हलवे के जैसे, वो पेस्ट नहीं बनेगा, दरदरा सा खुश्क सा ये आपका एक पेस्ट बनेगा। इसको लगी हुई चोट पे आप बांधिए, लगाइए इसको जहाँ भी आपकी तकलीफ़ है। किसी भी चीज़ को गर्म नहीं करना है, ना हल्दी को, ना तेल को, ना फिटकड़ी को, सब कुछ कच्चा, सब कुछ ठंडा, जैसा रूम टेम्परेचर पर आपका था। इसको मिलाया, चोट पे लगाया, उसके ऊपर कॉटन लगाई, अच्छी तरह से पट्टी बांध दीजिए। आपको दर्द में एक टाइम आप बांधेंगे, पहले टाइम 20 से 30 परसेंट दर्द में आराम आपको मिलेगा। हल्का सा खिंचाव होता है जब हम बांधते हैं तो हमें लग रहा है दर्द बढ़ रहा है, वो बढ़ेगा नहीं, वो उस मांस को जोड़ रहा है। जब आप खोलेंगे आपको हल्का सा दर्द कम महसूस होगा। इसको कितने दिन करना है, जितने दिन आपको बिल्कुल आराम ना मिले। 80 से 90 परसेंट तीन दिन में आराम मिल जाता है। तीन दिन कैसे बांधना है, सुबह बांधना है, दोपहर को खोल दीजिए, एक दो घंटे खुला छोड़िए।
फिर बांधिए, उसको पूरी रात रहने दीजिए। ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं तो तीन बार बाँध लीजिए। सुबह बांधा, ग्यारह बजे खुला छोड़ा आधे एक घंटे, बारह बजे फिर से बाँध लिया, चार बजे खोल दिया, पाँच बजे खोल दिया। और अब किसी का सवाल होता है, ये पेस्ट एक बार बना हुआ ही बार बार लगाएँ। एक बार बना हुआ पेस्ट आप सिर्फ दो बार लगा सकते हैं, बाद में उसको फेंकें, नया बनाएँ। उसमें फिर वो जो ताकत नहीं रह पाती, हमारी स्किन ऑब्जर्व कर लेती है जो अंदर उसको फिटकड़ी और तेल और हल्दी का जो गुण चाहिए, इससे मांस जुड़ने लगता है। तीन दिन में आपका एटी नाइन्टी परसेंट दर्द दूर हो जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग कितनी भी प्रॉब्लम हो, एक हफ्ते के अंदर बिल्कुल आप ठीक हो जाएंगे। और दर्द में आराम मैंने आपको बताया पहले दिन में ही मिलेगा। इसके लिए आपको और दर्द में आराम लेना है, सीधा कच्ची हल्दी थोड़ी सी दूध में दिन में दो बार घोल के ले लें, और कोई ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है। और यदि कोई कमज़ोर है, सुस्ती सी महसूस हो रही है, तो रूम टेम्परेचर के पानी में शहद डालिए एक से दो चम्मच, बैठिए आराम से, हल्के सांस लेने हैं और उस पानी को पीने में आप पंद्रह मिनट का समय दीजिए, बिल्कुल सिप सिप घुट करके पीना है, तो आप एक एनर्जेटिक महसूस करेंगे खुद को। ये आप कभी भी कर सकते हैं, किसी की भी तरह की थकान हो। कई बार हमें काम ज़्यादा होता है, हम शारीरिक श्रम ज़्यादा करते हैं तो थकावट महसूस होती है, हम बोलते हैं नहीं आज तो बुखार चढ़ेगी, नहीं बिल्कुल सुस्ती आई है, खड़े ही नहीं हो पा रहे हैं। तो उस समय भी आप ये शहद का पानी यदि बैठ कर पिएंगे तो उसके बाद आपको एनर्जेटिक महसूस करेंगे। जैसे घर की महिलाओं में या पुरुषों में खेत का बाहर का जो भी काम है अपना अपना, और महिलाओं में जो घर का काम कई बार ज़्यादा हो जाता है साफ़ सफाई का, तो कोई कमज़ोर है तो वो थकावट महसूस करती हैं, तो वो ये उपाय कर सकती हैं आसानी से। इसमें कोई प्रिकॉशंस नहीं है, मैं बता दूं, कोई सोचे कि मैं कब इसको लूँ, कोई भी दिनों में प्रेगनेंसी नॉन प्रेगनेंसी हर वक्त आप ले सकते हैं, इसका कोई परहेज़ नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। शर्त इतनी है, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ गर्म पानी में शहद ना लें। ये मैंने रूम टेम्परेचर सभी के लिए बताया है, तो ये सभी में उनको भी कोई नुकसान नहीं करेगा। शुगर के मरीज़ शहद ना लें, वो अपना थोड़ा ख्याल रखें, क्योंकि जो शुगर है, मैं ये नहीं कह रही शहद से होती है, नहीं होती, वैसे तो सभी परिचित हैं। शुगर होने के बाद मीठे से बढ़ती है, तो वो अपना आप समझ रहे हैं, मीठा है तो शुगर पे आपका बंद ही रहेगा। तो अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.